गूड मॉर्णिंग डे रिश्ट्रेंट्स इस क्लास के तहत आज सभी विद्यार थी फीगर ओफ स्पीच के बारे में सीखेंगे कि फीगर ओफ स्पीच क्या होती है सभी लोग ध्यान देजिए कि फीगर ओफ स्पीच एक इंपोर्टन टॉपिक है क्लास 12 के एक्जामनेशन के पॉइंट आभ यूवसे का और इसमें हम जो देखते हैं वह याय कि 4 प्रक्रोफ मार्क्ष कायी अचार में आप लोगों के आएगा बॉर्ट एगर हम बॉर्ड के एक्जामनेशन पॉइंट आभ ओव स्पीच में से one की आपको definition और two examples आपको देने रहेंगे जिसके लिए आपको कितने marks मिलेंगे four marks मिलेंगे इसको आपको ध्यान में रखना है तो सबसे पहले हम figure of speech को जानते क्या हैं जैसे हिंदी में इसे अलंकार कहा जाता है वैसे English literature में हम figure of speech को पढ़ते हैं यह क्या करता है कि मतलब जो हमारा काब भी होता है ठीक है उसके सवंदरी को बढ़ा दिता है मतलब चुकि आभूशन कहा जाता है figure of speech को साहित्य का उसी प्रकार English में भी यह आपका क्या हो गया साहित्य का आभूशन हो गया जैसे देखे definition लिखा गया when a writer or speaker uses a word or expression in a different sense मतलब एक अलग भाव में रखता है from that which normally belongs to it मतलब जो इसका normal या सामान अर्थ होता है उससे बिसेस अर्थ देने के लिए जब writer use करता है या expression करता है अपने idea को ठीक है its uses is called figure of speech इसका प्रयोग क्या कहलाता है figure of speech कहलाता है by its usage इसके प्रयोग से a language become more effective and beautiful एक जो भासा होती है अधिक प्रभावसाली और सुन्दर बन जाती है clear हो गया अब its kind मतलब इसके प्रकार पर हम जाते हैं तो जो intermediate के syllabus में है वो साथ प्रकार की figure of speech आप पढ़ते हैं जिसमें आपका सिमली है metafor है, hyperbol है, personification है, epastrophe है, oxymoran है और उसके अलामा onomatopoeia मतलब साथ figure of speech आपको पढ़ने हैं साथ हो आपके syllabus में है तो आपको इसको क्या करना है अच्छी तरीकी से पढ़ना है जैसे first आपका figure of speech आता है simly, simly क्या है इसको आप लोग समझ लेजिएगा जैसे कहा गया a simly is completion of two things of different kinds which have one or more points of resembles resembles मतलब समान होता है इसमें दो या दो से अधिक कह सकते हैं मतलब दो बस्तूओं के बीच में क्या की जाती है तुलना की जाती है वो भी कैसे होती है different kinds से जिसमें कम से कम एक या एक से अधिक point एक समान होते हैं मतलब similar होते हैं या समानता को शो करता है वही figure-off speech आपके क्या कहलाती है simly कहलाती है the comparison is made by using such words like so, as, or like so as मतलब तीन word है जो comparison के इसमें often क्या किया जाते है यूज किया जाते है तो simly figure-off speech आपका important है आपन पूछा बेजाता है इसी भी है तो आप लोग इसके दो एक्जांपल में इसलिए एक्जांपल में दो दो एक्जांपल लिखा है उसके definition simple way में लिखा है आप लोग learn कर लीजेगा simly is comparison of two things of different kinds which have one or more points resembles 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 की meaning भी बता दिया मतलब समान होता है the comparison is made by using such words as, like, or so example जैसे लिखा गया हर lips trembles like a leaf मतलब उसके ओंट ऐसे कापते हैं जैसे क्या लीफ मतलब पत्ती I wonder lonely as cloud ठेक है यहां पर वर्ट्सवर्थ की poem की line है मतलब मैं अकेले वह ऐसे भ्रमण करती हूं जैसे क्या बादल अगला लिखा गया देखें दूसरा figure of speech आपका क्या है Meta offer Meta offer क्या है इसे हम employed simile कहता है मतलब इसमें जो compression की चीज़ें होती है वह क्या होती है उसे में employed कर दी जाती मतलब समानता प्रदर्शित कर दी जाती इसलिए Meta offer कहा जाता है जैसे अब definition में आप आते हैं लिखा गया Meta offer is an employed simile ठीक है लिखा गया like the simile it does not state resemblance between two things simile की तरह इसमें समानता सो नहीं की जाती but takes far granted that two things are the same लेकिन उसमें दोनों चीज़ों को एक समान मान लिया जाता है वह figure आप इस पीच आपकी क्या कहलाती है Meta offer कहलाती है जैसे लिखा गया childhood is a passing dream childhood मतलब बच्पना एक passing dream मतलब क्या हो गया जैसे कहा गया गुजरते हुए स्वपने के समान है अगला आपका देखी लिखा गया infancy is the dawn of life infancy क्या है dawn मतलब भोर होता है ठीक है जीवन का क्या है भोर है इसके बाद देखिए अगला फिगर आप इसपीच हम थर्ड पर जाते हैं थर्ड हमारा hyperbola है hyperbola में क्या होता है अतिस्योप्ति कहा जाता है लंकार इस वे hyperbola is an excretion are overstatement for the sake of making a deeper impression मतलब किसी चीज को जैसे हम बढ़ा चड़ा करके बोलते हैं वह आपका concept ही कर लाता है hyperbola कर लेता है definition learn कर लिजेगा जैसे example लिखा the sea rose mountain high मतलब जो समुद्र है न वह इतना वढ़ा कि परबत से उंचा हो गया ठीक दूसरा क्या लिखा गया सी बेप्ट ocean of tears मतलब ओ इतना रोई मतलब ocean of tears समुद्र भर आसू समझ में है तो वहाँ पर आपका कौन सा figure of speech हुआ क्लियर अगला इसी रूप में हम जाते हैं जो हमारा figure of speech है परस्निफिकेशन फोर्थ figure of speech परस्निफिकेशन मतलब किसी चीज़ को हम परस्निफाई करते हैं जैसे कहा कि in this figure of speech inanimate objects are abstract ideas are spoken as if they were living person मतलब हम निर्जीव चीज़ों को या absent चीज़ को abstract मतलब होता है अमूर्थ चीज़ों को ऐसे सम्भूधित करते हैं जैसे वह क्या है जिन्दा ठीक है इसे हम परस्निफिकेशन कर देते हैं किसी चीज़ का जैसे लिखा गया Everest is the king of mountains Everest क्या चोटी का नाम है वो परवतों का क्या है राजा अब राजा मतलब क्या हो गया परस्निफाई कर दिया गया उसे मानवी करण कर दिया गया अगला लिखा गया एनक्स्टी is sitting on his face एनक्स्टी मतलब चिंता मतलब सीधे उसके चेहरे पर मतलब जैसे असपस्ट दिखाई दे रही उसके चेहरे पर बेल्ट ही है अब एनक्स्टी को परस्निफाई कर दिया गया इस फीगर आफ इस पीच आपका ऑग्जी मोरेन जो फीगर आफ इस पीच है इसे हम विर्वधावास कहते है करता है यह फीगर आफ इस पीच आपका ऑग्जी मोरेन है तो जैसे लिखागे दफीगृफब इस इस दो चीज़ें को एक साथ रखा गया देखिए अपोजिट मीनिग है आपर जैसे कहा कहें ही लब्ड इस अर्ड़ इस आड़न डल्प टेक है laborious idleness देखें दोनों अलग चीजे है laborious मतलब parish creamy industrial 수도 होता है idleness मतलब क्या होता है laziness होता है दोनों को यह चीज के रुप में रखा गया मतलब कर कि अ Deaf A life of laborious idleness clear हो गया अब six पे हम ञाते है जिसे हम onom autopoia कहते हैं इस figure of images को आम कहते है onom autopoia consists in the use of words which suggest the sense of their sounds मतलब जो sound के आधार पर किसी earth meaning को suggest करता है so करता है वो आपका क्या हो गया इसे हम ध्वन सुचा का लंगकार भी कहते है many words have this quality जैसे सच हो गया crest, bang, hiss, mu, rattle, whisper ये क्या है आपके sound है इनके आधार पर हम earth को समझते है जैसे लिखा गया the rattle of the hill upon the roof hill मतलब इस्टार्म, तोफान rattle का मतलब उसका जो दहारना होता है जिसके उपर छट के उपर आवाज सो करता है the murmur haunts of flies of summer youth ठीक है youth मतलब होती है bela जिसे हम कह सकते है murmur's haunts murmur's का मतलब क्या होता है आवाज, किसका flies मतलब मक्हियों का ठीक है अगला लिखा गया apostrophe apostrophe लिखा गया last figure of speech 7th है जो आपकी परिक्षाम important है लिखा कि apostrophe is an address to a particular person और object often dead or absent मतलब जो चीज, कोई चीज dead होता है या absent होता है उस चीज को क्या किया जाता है address किया जाता है, सम्भूतित किया जाता है किसमे apostrophe figure of speech में तो इसे आपका ये 7th figure of speech है इसमें हम किसी चीज को क्या करते है सम्भूतित करते हैं जैसे कहा गया oh death, where is thy sting ठीक, अगला लिखा गया sweet temps sweet मतलब मधूर होता है temps is the name of river run swiftly till I end my song मतलब आराम से swiftly मतलब बहना होता है, चलना होता है जब तक मेरे शांग क्या ना हो समाप्त ना हो तो सभी विद्यारती सबसी important thing क्या है कि आपको एक figure of speech परिक्षा में पूछा जाएगा उसकी definition अच्छे से दो examples लिखने रहेंगे four marks आपके लिए महत्तपूर्ण है लेकिन इसमें सबसी important है कि सभी figure of speech की spelling आपको correct learn रहने चाहिए चुकि वहाँ पर personification लिखते है oxymoran लिखते है ठीक है एप वस्टाफी लिखते है आनम मोटपोया लिखते है या इसी प्रकार hyperbol लिखते है ठीक है metafor लिखते है simli लिखते है ठीक है इन सब की spelling learn होनी चाहिए इसके साथ इनकी definition तथा दो example आपको exam में लिखना है तो आपको आसानी से four marks मिल सकते हैं तो सभी विद्यारती वीडियो को देखेंगे उसके अर्थ को समझेंगे तथा अपनी copy में note down कर लेंगे ओके थेंक्यू फार दिस class